हिंदुत उशब्द के बारे में मुझे यस बात का डुख है कि MEडिया भी हिंदुत को हिंदू धर्म से जोड़ता है है जबकि हिंदुत का हिंदु धर्म से कोई लिना देना नहीं ए सनातनी परंपराओं से कोई लिना देना नहीं है और ये मूल सनातनी परंपराओं और विचारधाराओं के ठीक विपरी थे सावरकर जी कोई धार्मिक व्यक्ति नहीं थे उन्हेंनों यहां तक कहा था कि गव माता क्यों मानते हो और उन्हें के इत्राज नहीं था गवमास खाने के लिए भी तो सावरकर जी को जुन्होंने की हिंदुत को हिंदू आइडेंटिटी को establish करने के लिए उन्होंने हिंदुत का शब्द विलाए और उसके कारण लोगों में भ्रम फैल गया जिसे की प्रचार तंत्र और प्रचार तंत्र में राष्टी स्विमिंग स्वंग संग को कोई जीतना बड़ा मुश्किल है क्योंकि अफवा फैलाना और अफवा को आखरी दम तक ले जाना उनसे बहतर कोई जानता नहीं है और आज की युग में जहां सोचल मीडिया और इंटरनेट है उसमें तो यह ऐसा एक हत्यार उनके साथ में आ गया है जो की अकाट इसावित होता चला जा रहा है अयोद्या कि फैज़ाबाद की अदालत में भूमी का विवात था लेकिन विश्विंदू परिश्यद बजरंग दल और आरेसस ने कभी इसको मुद्दा नहीं बनाया था और जब उनका 1984 में दो सीटों पर आकर वे सिमट गए तो उन्होंने इसे राश्टी स्तर पर मुद्दा बनाने का निर्ने किया क्योंकि अटल ब्यारी बाजपाई जी का गांधियन सोशलिजम ने 1984 में फेल हो गया था इसलिए उन्हें फिर से जो हाट कोर फिनैटिक रिलिजिस फंडमेंटलिजम जिससे राश्टी सोयम सेवक संग और उसकी विचारधारा जानी जाती है उस रास्ते पर चलने के लिए उन्हें मजबूर कर दिया अडवानी जी की रत यात्रा समाज को जोडने वाली यात्रा नहीं थी तोडने वाली यात्रा थी और जहां वो गए उन्होंने नफरत का बीज बोते चले गए धार्मिक उन्माज विचारधारा का जीन जब तक बोतल में बंद रहता है तब तक शान्ती रहती है जिस दिन निकल जाता है उस जिन को वापस बोतल में डालना असंभव है और यह जिन अडवानी जी की यात्रा से नगन केवल निकला लेकिन उसने पूरे देश में एक माहौल सामप्रदैक उन्माद का फैलाकर हमारे सामने प्रस्तुत किया